नमस्कार साथियों, मैं Dr.Sarvesh Kumar singh, Ayurveda चिकित्सक, आप सभी का अपने YouTube channel Ayurveda Sanjivan पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि स्वास्थ्य से संबंधित नई जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, हमें अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है वो है भोजन की। हम लोग भोजन नित्य प्रतिदिन करते हैं, शरीर को स्वस्थ रखते हैं, फिट रखते हैं, लेकिन उन्हीं दिनचर्या में, उन्हीं रूटीन उन्हीं रूटीन में जिसमें हम अपने भोजन का सेवन करते हैं, कुछ ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जिसका जो परस्पर गुण विरोधी होते हैं। उस प्रकार के भोजन को Ayurveda चिकित्सा शास्त्र में विरुद्ध आहार के रूप में वर्णित किया गया है। दोस्तों, Ayurveda चिकित्सा शास्त्र में कई प्रकार के विरुद्ध आहार द्रव्यों का वर्णन किया गया है। कुछ गुण विरुद्ध होते हैं, कुछ संस्कार विरुद्ध होते हैं, कुछ मात्रा विरुद्ध, कुछ काल विरुद्ध, कुछ देश विरुद्ध, बहुत प्रकार के विरुद्ध भोजन का वर्णन किया गया है। दोस्तों, Ayurveda चिकित्सा शास्त्र में विरुद्ध आहार के बारे में जो वर्णन किया गया है, अगर उनका सेवन अगर हम करते हैं तो हमारे शरीर के लिए काफ़ी हानिकारक हानिकारक होते हैं। कुछ कुछ द्रव्य उसमें ऐसे होते हैं जो हमारे स्किन डिसऑर्डर का कारण होते हैं, सफ़ेद दाग, ल्यूकोडर्मा या अदर चीज़ें जो होती हैं, चकत्ते वगैरह पड़ जाना, खुजली होना, उससे होता है। नपुंसकता तक हो जाती है विरुद्ध आहार के भोजन से। यहाँ तक कि अगर संतान उत्पत्ति होती है तो वो भी विकलांग या कुरूप होती है। दोस्तों, ज्वर भी होता है, शोथ होता है, उदर रोग, बहुत सारी ऐसी व्याधियाँ, यहाँ तक कि कभी-कभी मृत्यु कारक भी उस प्रकार के भोज द्रव्य जो है मृत्यु कारक भी हो, हो जाते हैं। तो दोस्तों, सबसे ज़रूरी है नित्य आहार में जो हम लोग भोजन कर भोजन ग्रहण करते हैं, उन विरुद्ध आहार के बारे में जानकारी। काफ़ी लोगों को कुछ जानकारियाँ भी होंगी, लेकिन कुछ ऐसे भोज्य पदार्थ हैं जिनके बारे में हमको जानकारी नहीं है और आज के इस आधुनिक युग में हम उसका परस्पर प्रयोग करते रहते हैं, मिलाते रहते हैं, ये भोजन मिलाते हैं, रस का और उसके द्रव्य के गुण विपाक पे उस पर नहीं जाते हैं, स्वाद पे जाते हैं, यानी कि उसको कैसे हम टेस्टी बना लें, स्वादिष्ट बना लें। लेकिन हमेशा से शास्त्र में कहा गया है कि जो भोज्य पदार्थ हमारे जीवा को अच्छी लगे, प्यारी लगे, वो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। तो दोस्तों, आज जो हम विषय आपके सामने लेके आए हैं, कौन-कौन से ऐसे विरुद्ध आहार हैं जिनका सेवन हमें नहीं करना चाहिए। अगर हम उसका फॉलो करते हैं, पालन करते हैं, तो बहुत से ऐसे विकार हैं, ऐसी व्याधियाँ हैं जिनसे हम बच सकते हैं, वो उत्पन्न ही नहीं हो पाएंगे। Ayurveda चिकित्सा शास्त्र में जैसा कि हमने बताया कि कई प्रकार के विरुद्ध भोजन का वर्णन किया गया, बहुत सारे हैं, लगभग पंद्रह सोलह प्रकार की विरुद्ध भोजन कहा गया, कुछ संस्कार विरुद्ध, मात्रा विरुद्ध, काल विरुद्ध, देश विरुद्ध, गुण विरुद्ध, वीर्य विरुद्ध, ऐसे प्रकार के जो भोज्य पदार्थ हैं वो बहुत सारे हैं। लेकिन आज के युग में वो सारी चीज़ें फॉलो नहीं होती हैं, हम उसका सेवन भी नहीं करते हैं। आज के आधुनिक युग में जिस प्रकार के हम भोज्य द्रव्यों का इस्तेमाल करते हैं, हम उन विषयों में से जो इस युग में हम आ, उनका सेवन कर रहे हैं, उन्हीं भोज्य द्रव्यों का उन्हीं भोज द्रव्यों के बारे में उसको संग्रहित करके मैं आपके सामने उस प्रकार के विषय को संकलित करके लेके आया। उसको आप ध्यान से सुनें और अपने दैनिक रूटीन में आहार द्रव्य में शामिल करें और लोगों को अवेयर करें, जागरूक करें इसके बारे में। जो भी अम्ल रस प्रधान द्रव्य हैं, चाहे वो सूखे में हो या गीले में हो, उनका सेवन दुग्ध के साथ लेना हानिकारक होता है। बाकी जो दूध के साथ सेवन न सेवन न करने योग्य पदार्थ आते हैं उसमें मूली, सहजन, हरे साग सब्जियाँ, यहाँ तक कि तुलसी का भी सेवन भी जो है दूध के साथ वर्जित बताया गया है। फिर दोस्तों बात आती है अखरोट, नारियल, आंवला, कुल्थी, उड़द, मोठ, नारियल की गरी, सेम, मटर, अनार। अनार का भी सेवन दूध के साथ वर्जित बताया गया है। फिर दोस्तों बात आती है उड़द के साथ हम मूली का सेवन ना करें। फिर दोस्तों बात आती है मधु और घृत यानी शहद। शहद और घृत को एक समान मात्रा में, जैसे दो चम्मच शहद हो गया और दो चम्मच घृत हो गया, इनका परस्पर मिश्रण विषकारक होता है, यानी कि विष के समान हो जाता है। यदि हम उस दौरान इसका सेवन करते हैं या किसी को सेवन कराते हैं तो ये विषतुल्य होता है। ऐसे में इनका समान मिश्रण नहीं होना चाहिए, समान मिश्रण में इनका सेवन न करें। अगर हम एक साथ किसी प्रयोजन में लगता है कि हम एक साथ सेवन करना है तो विषम मात्रा में लें, यानी कि एक चम्मच शहद और दो चम्मच घी या दो चम्मच शहद और एक चम्मच घी, इस प्रकार की मात्रा में मधु और शहद का सेवन करना चाहिए, सम मात्रा में नहीं लेना चाहिए। फिर दोस्तों बात आती है शहद। शहद को गर्म करके उसका सेवन नहीं करना चाहिए। या दूसरा काल आता है कि अगर किसी के शरीर में गर्मी ज़्यादा हो रही है, पसीने ज़्यादा निकलते हैं, उसको शहद का सेवन वर्जित बताया गया है, यानी कि वो व्यक्ति शहद का सेवन न करें या रेगुलर न करें। फिर दोस्तों बात आती है हमारे क्षेत्रों में अधिक भारत अनुप्रदेशों में एक वृक्ष आता है, उसको बड़हर बोलते हैं, उसके फल को हम उसका सेवन करते हैं। बड़हर दोषकारक होता है। अगर हम उसका सेवन मधु, घृत, दूध, दही या उड़द के साथ सेवन करते हैं तो नुकसानदायक होता है। यानी कि कभी बड़हल का सेवन, बड़हर फल का सेवन, उसको लकुच कहते हैं संस्कृत की भाषा में लकुच, उसका सेवन इन द्रव्यों के साथ कदापि न करें। या अगर बड़हर का फल आप खाए हैं तो आप कम से कम दो घंटे तक इन द्रव्यों का भोज, इन द्रव्यों का सेवन न करें। फिर दोस्तों बात आती है केला। जिसे हम पका केला खाते हैं, पका केला स्वास्थ्य के लिए लाभप्रद होता है, लेकिन उसको दही और मट्ठे के साथ बिल्कुल ना खाएं। केले का मिश्रण जो है दही और मट्ठे के साथ हानिकारक होता है, उसको आप दही और मट्ठे के साथ ना खाएं, दूध के साथ आप खा सकते हैं, लेकिन वैसे भी खा सकते हैं, लेकिन दही और मट्ठे के साथ केले का सेवन ना करें। फिर दोस्तों बात आती है मांसाहार की। यदि हम मांसाहार का सेवन कर रहे हैं, चाहे वो किसी प्रकार का मांसाहार हो या मछली हो या अनुप्रदेश यानी कि जल में पाए जाने वाले जो भी जीव जंतु हों, अगर हम उनका सेवन करते हैं, चाहे वो किसी तरीके से सेवन करते हैं, तो उनके साथ किस प्रकार के भोज द्रव्यों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों मांसाहार के साथ जिस प्रकार जो भोजन नहीं खाने हैं उसमें आता है मधु, तिल, उड़द, दूध, इनके साथ न खाना है न बाद में खाना है। यानी कि अगर आप मांसाहार का सेवन कर रहे हैं तो उसके बाद भी इसका सेवन आपको नहीं करना है। फिर दोस्तों बात आती है अंकुरित अन्न, खासतौर से मांसाहार के साथ या मांसाहार के बाद अंकुरित अन्न का भी सेवन वर्जित बताया गया है। यानी कि अंकुरित अन्न जो भी आते हैं उनका मांसाहार का साथ, मांसाहार के साथ सेवन न करें। दूध के साथ जो वर्णन है वो दूध के बाद भी लागू होता है, यानी कि उसका सेवन करने के बाद आप दूध का सेवन बिल्कुल न करें। फिर दोस्तों बात आती है सुरा। यदि हम सुरा का सेवन कर रहे हैं या वो किसी भी प्रकार का हो तो उसके साथ दूध या दूध से बने बने पदार्थ जैसे खोया है, मलाई है, उसका सेवन आप बिल्कुल न करें, न उसके पहले न उसके साथ करें और न ही उसके बाद करें। उसका सेवन बिल्कुल वर्जित, जैसे खीर है या सेवई है, जो भी इस प्रकार के दूध से बने पदार्थ हैं उसका सेवन बिल्कुल नहीं करना है। और खिचड़ी के साथ, जैसे दूध, खोया, मलाई, इसके साथ खिचड़ी का भी सेवन नहीं करना, क्योंकि ये परस्पर विरोधी होते हैं, इनका सेवन नहीं करना है। ये विरुद्ध भोजन आपके शरीर के लिए ज़्यादा हार्मफुल होता है, बहुत हानिकारक होता है। तो दोस्तों ये जो विरुद्ध आहार हमने आपको बताया है, इसके, इसको ज़रूर फॉलो करें और इस प्रकार के आहार द्रव्यों का सेवन आप बिल्कुल ना करें। कुछ खास परिस्थितियों में या कुछ खास प्रकृति के व्यक्ति होते हैं जिनको इन इस प्रकार के आहार द्रव्यों से दिक्कत नहीं हो सकती, या अगर वो कम मात्रा में लेते हैं तो उससे विशेष हानि नहीं पहुंचती है। लेकिन वो बहुत विशेष प्रकृति के व्यक्ति होते हैं जिनका बल, बलाबल या उनका साथ में उनकी प्रकृति बेहतर होती है, मजबूती, उनकी इम्यूनिटी पावर बिल्डअप बेहतर होता है। तो ऐसे में उन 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 विशेष प्रकार के व्यक्तियों में विरुद्ध आहार द्रव्यों से कोई विशेष हानि नहीं पहुंचती, लेकिन फिर भी हमें बचाना है, यानी कि इस प्रकार के भोज द्रव्यों का अगर हमको जानकारी हो गई है तो हम इस प्रकार के भोजन का सेवन न करें। तो दोस्तों आज का जो ये टॉपिक है विरुद्ध आहार, इसके बारे में पूरा वर्णन हो गया है। अगर आपके मन में किसी प्रकार का क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है, तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट के माध्यम से वो सवाल पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों इसी के साथ आज का जो ये टॉपिक है विरुद्ध आहार, ये यहीं पे समाप्त होता है। नमस्कार।